तो सबसे पहले तो अगर मैं समराइज़ करूं इस मैच को तो आराम से ये गेम ऑफ द सीज़न का कंटेंडर है। मतलब मुझे नहीं लगता कि इससे बेहतर मैच हमको premier league में देखने को मिलेगा। ऑल्दो premier league एक ऐसी लीग है जहाँ पे हर हफ्ते आप कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ देखते हैं जो आप एक्सपेक्ट नहीं करते। अगर हम परसों की ही बात करें, जिस तरीके से वुल्व्स ने स्पर्स को हराया लास्ट मिनट विनर मार के, तो वो बताता है कि ऐसी चीज़ें होती हैं premier league में जिनको आप एक्सपेक्ट नहीं करते। लेकिन यहाँ पर हमने एक ऐसा मैच देखा है जिसका हम रिपीट शायद दोबारा नहीं देखेंगे। फोर फोर मैनचेस्टर सिटी और Chelsea टो टू टो गए और ऐसा मैच था ये किसी भी टीम के पल्ले में रिजल्ट जा सकता था और बहुत ज़्यादा मज़ा आया इस मैच को देख के। न्यूट्रल्स जो है उन्होंने बहुत आनंद लिया हुआ इस मैच का। अब मैच की बात करते हैं, किस तरीके से जो है सेटअप था, क्या कॉन्टेक्स्ट था, कॉन्फिडेंस था हमको नहीं था। तो देखिए, अगर आप चाहे मेरा प्रीव्यू देखेंगे, चाहे हमने जितने भी डिस्कशंस किए थे इस मैच को लेके, मैंने यही कहा था कि Chelsea फेवरेट्स नहीं है, फेवरेट्स हमेशा Man City ही होंगी, वो जिस भी मैच में जाते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। और Chelsea का बहुत ही टॉपसी टर्वी सीजन रहा है और आप कह नहीं सकते किसी भी मैच से पहले कि कौन सी Chelsea जो है वो आएगी आज खेलने के लिए। एक Chelsea हम हमको याद आती है जो वेस्ट हैम के अगेंस्ट बहुत बुरी तरह हारती है, एक Chelsea हमको याद आती है जो आर्सेनल के अगेंस्ट बहुत अच्छे परफॉर्म करके फिर अपना हेड लूज करके लास्ट के दस मिनट में मैच गंवा देते हैं। एक Chelsea हमको याद आती है कि अच्छा खेलने के बाद आर्सेनल के अगेंस्ट, ब्रेंटफोर्ड के अगेंस्ट दो नील हार जाते हैं होम पे। और फिर ये एक Chelsea है जो स्पर्स के अगेंस्ट जाके चार गोल मार के जीतती तो है, कन्विंसिंग नहीं रहती है परफॉर्मेंस, लेकिन एक ये भी Chelsea है जो बेस्ट टीम है इस समय यूरोपियन football में, मैनचेस्टर सिटी, जो बेस्ट football कोच हैं आज तक के मेरे हिसाब से, आर्ग्यूबली अगर हम बात करें Pep guardiola की, उनके अगेंस्ट चार गोल स्कोर करती है। तो अजीब सा है Chelsea का कुछ मिजाज, आप कह नहीं सकते कि कौन सी टीम जो है वो आज हमको देखने को मिलेगी, किस तरीके की football Chelsea खेलेगी। अब बहुत सारे यहाँ पे स्टैट्स थे, बहुत सारा कॉन्टेक्स्ट था। एक तो ये था कि वो जो चैंपियंस लीग फाइनल हुआ था इन दोनों टीमों के बीच में दो हज़ार इक्कीस वाला, उसके बाद से Chelsea एक मैच छोड़ी, एक गोल स्कोर नहीं किया था Chelsea ने, तो वो एक स्ट्रीक टूटी है आज। कुछ ग्यारह सौ बयालीस दिन के बाद, one thousand one hundred and forty two days के बाद मैनचेस्टर सिटी ने चार गोल कंसीड किए हैं किसी premier league मैच में, और वो हुआ था लेस्टर के अगेंस्ट तीन चार साल पहले। तो इतनी सारी जो चीज़ें हैं वो हो रही हैं, चल रही हैं, और ये एक ऐसी Man City के अगेंस्ट आप खेले हैं। मैच से पहले जैसा मैंने कहा कॉन्फिडेंस बिल्कुल भी नहीं था, Man City हमेशा फेवरेट्स होती है गोइंग इनटू द गेम, लेकिन मुझे ये था कि मैंने इतनी पॉजिटिव्स देखी हैं Chelsea से और Man City में भी मुझे कुछ कमियां लगती हैं कि मुझे लगता है कि हम इनकी प्रेस यदि बाईपास करते हैं तो हम पेस से इनको हिट कर सकते हैं और फाइनल थर्ड में हमको कंपोजर रखने की ज़रूरत है, डिसीजन मेकिंग हमारी अच्छी होनी चाहिए क्योंकि चांस कम मिलेंगे और उन चांसेस को लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और एग्जैक्टली आज प्लेयर्स ने वही किया। Man City किसी भी मायने में इनविंसिबल नहीं है, ऑल्दो टीम बहुत अच्छी है, जैसा मैं कह रहा हूँ बेस्ट टीम है इसमें कोई दो राय नहीं है कि उनसे बेहतर टीम अभी कोई नहीं है over a long period of time. अगर आप एक कंसिस्टेंट रन ऑफ गेम्स में देखेंगे तो Man City जो है they are the team to beat. तो उसके अगेंस्ट अगर आप चार गोल स्कोर कर रहे हैं और जैसे मैंने रिकॉर्ड्स बताए, ये रिकॉर्ड्स आप जो है तोड़ रहे हैं, आप अपने फेवर में अच्छे अच्छे रिकॉर्ड सेट कर रहे हैं, तो उससे अच्छी कोई बात हो नहीं सकती। आपके कॉन्फिडेंस के लिए परफॉर्मेंस बहुत अच्छी है। अब आते हैं मैच पे। जैसा मैंने कहा था ये जो मैच होगा ये मिडफील्ड में ही हारा जाएगा और मिडफील्ड में ही जीता जाएगा। तो कुछ उसी तरीके का मैच देखने को मिला जिस तरीके से कॉनर गैलेगर की परफॉर्मेंस थी। I think मेरे हिसाब से वो हमारे बेस्ट मिडफील्डर है इस समय। भले ही हमने एंजो को ख़रीदा हो 105 मिलियन में, काइसेडो को ख़रीदा हो 115 मिलियन में, बट जो गैलेगर से देखने को मिल रहा है इस सीज़न और जिस तरीके की हमारी फंक्शनिंग है मिडफील्ड की, ये बहुत ज़्यादा गैलेगर डिपेंडेंट सिस्टम है जो pochettino खिला रहे हैं। और गैलेगर pochettino को इसलिए पसंद है क्योंकि वो बहुत ज़्यादा मेहनती हैं, 110% देते हैं अपना हर मैच में, और अब क्वालिटी भी उनकी निखर के आ रही है because वो उस रोल में खेल रहे हैं जिनमें उनको खेलना पसंद है। ना उनको पिवट में खिलाया जा रहा है, ना उनको एक नंबर टेन में खिलाया जा रहा है, उनको एक एडवांस्ड एट की तरह खिलाया जा रहा है जो उनकी बेस्ट पोजीशन है। और यहाँ पर जो हमने क्रिस्टल पैलेस वाले ग्लिम्सेस देखे थे वो अब हमको कॉनर गैलेगर से देखने को मिल रहे हैं फाइनली इस सीजन। और कॉनर गैलेगर की बदौलत ही जो एंजो और काइसेडो कर पाते हैं पिच पे वो उन्हीं की वजह से होता है, because उनके पास अश्योरेंस है कि अगर एंजो आगे जा रहे हैं तो काइसेडो को पता है कि मेरे पास एक बंदा है जो पीछे आके मेरी मदद करेगा। एंड जब एंजो बॉल को लेके आते हैं फॉरवर्ड तो उनको पता है कि एक बंदा है जो लेट अराइव करेगा, जो मेरे साथ सपोर्ट में खड़ा रहेगा। जब मैं आगे बॉल प्रोग्रेस कर रहा हूँ मेरे पास हमेशा एक ऑप्शन रहेगा और वो ऑप्शन है आपके Conor Gallagher, be it defence be it attack. Brilliant brilliant performance from him और कंसिस्टेंटली वो अच्छा खेल रहे हैं, हम सबको गलत प्रूव कर रहे हैं और मैं चाहता हूँ कि उनकी परफॉर्मेंस जो है इसी तरीके से चलते रहे। I think जो वो कैप्टन बने शुरू के पाँच दस मैचेस में आए थे उससे कॉन्फिडेंस जो है उनका ज़रूर बूस्ट हुआ है। Reece James अगर फिट रहते हैं तो I think उनसे बढ़िया राइट बैक शायद ही कोई होता है। अगर एक फिट Reece James अपनी hundred percent match fitness match sharpness पे खेल रहा है तो उस बंदे में इतनी क्वालिटी है कि वो बड़े से बड़े राइट बैक को कंपटीशन दे सकता है। तो I think Reece James का आज गेम बहुत ही ज़्यादा बढ़िया था। मालो गुस्तो की साइनिंग फाइनली हमको Reece James को मैनेज करने के लिए अलाउ करती है कि Reece James जो है हम उनको साठ मिनट खिला सकते हैं और वो साठ मिनट में ही बहुत ज़बरदस्त जो है वो इम्पैक्ट दे देते हैं। और इस तरीके से क्या होता है, मालो गुस्तो को भी मिनट्स मिल जाते हैं, प्लस Reece James जो है हम उनको अच्छा मैनेज कर सकते हैं और उनका जो लोड डिस्ट्रीब्यूशन है उसका ध्यान रखते हुए उन पर ज़्यादा लोड नहीं डाल सकते, because हमको पता है कि Reece James कितने ज़्यादा क्रूशल है हमारे लिए और वो ज़्यादा अगर बर्डन लेते हैं तो उनको इंजरी हो जाती है। तो ये एक बहुत अच्छी चीज़ है जो pochettino कर रहे हैं। अब मैं मैच पे आता हूँ तो मैच की शुरुआत जिस तरीके से हुई, chelsea ने ब्राइट स्टार्ट किया, बहुत ही ज़्यादा अच्छा स्टार्ट था chelsea का। जिस तरीके से हम बॉल मूव कर रहे थे, दो तीन बार हमने प्रेस भी बाईपास किया Man City का। Man City ऑल तो काफ़ी ज़्यादा लीथल लग रही थी, बहुत ज़्यादा डायरेक्टनेस थी उनके गेम में आज। डोकू को, फोडन को, अल्वारेज और Haaland, चार उन्होंने फ्रंट लाइन फॉरवर्ड्स खिलाए थे। उसके बाद अगर हम बात करें तो बर्नार्डो सिल्वा थे जो प्ले मेकर का रोल प्ले कर रहे थे। तो बहुत ही ज़बरदस्त तरीके की ये फ्रंट लाइन थी और ऐसा लग रहा था कि Man City जो है they are going for it और किसी भी तरीके की जो है आप यहाँ पे रियायत एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि आपको किसी भी तरीके का यहाँ पे कंफर्ट मिलेगा Man City से। लेकिन उसके बावजूद we held our own और हमने जिस तरीके से मैच में खुद को बना के रखा, थोड़ा सा स्केयर भी दिया शुरू में Man City को कि नहीं भाई ऐसा नहीं है कि आप पोजीशन डोमिनेट करेंगे, आपसे हम पोजीशन जीतेंगे भी, प्लस जो है आपको अटैक भी करेंगे, ब्रेक पे आपको हिट करेंगे, जहाँ पर Raheem Sterling बहुत ही बेहतरीन football खेल रहे थे। Cole Palmer राइट साइड में, Raheem Sterling लेफ्ट साइड में, दोनों ex Man City players, how poetic is that कि <laughs> Man City के अगेंस्ट जो हमारी इतनी बढ़िया परफॉर्मेंस होती है उसमें Man City के दो एक्स प्लेयर्स जो हैं हमारे बेस्ट प्लेयर्स निकल के आते हैं। तो बेहतरीन बेहतरीन वहाँ पे परफॉर्मेंस दोनों का ही, Raheem Sterling का और Cole Palmer का। हम, मैं, मेरे हिसाब से वो दोनों अलॉन्ग साइड गैलेगर हमारे तीन बेस्ट प्लेयर्स थे आज मैच में। उसके बाद एक कंट्रोवर्शियल पेनल्टी कॉल होती है, तो देखिए उस टाइम तो लग रहा था कि ये पेनल्टी है, लेकिन अभी जब मैंने दोबारा रिप्ले में देखा और दोबारा जब मैंने इसको रियल टाइम में देखा तो मुझे बहुत हार्श वो पेनल्टी लग रही है। I think वो जो कुकुरिया का हाथ है Haaland के अराउंड उसकी वजह से रेफरी ने दिया, लेकिन उस फाउल का क्या जो जेरेमी डोकू ने Reece James और काइसेडो थे I think जिनका कोलिजन हुआ था, उससे पहले कुछ ऐसी चीज़ थी कि जहाँ पर वो फाउल हुआ था, तो मेरे अकॉर्डिंग वहाँ पे वो पेनल्टी नहीं होनी चाहिए थी। अब मैं हाइंडसाइट में कह रहा हूँ, लेकिन क्यों वो पेनल्टी दी गई होगी, क्योंकि कुकुरिया का हाथ जो है वो Haaland के अराउंड है, लेकिन Haaland वैसे ही गिर रहे थे and he made most of it. And ठीक है जिस तरीके की रेफरिंग है, मैं देखिए इस चीज़ पे इसलिए नहीं मैं ज़्यादा क्रिप करूँगा because ये हमारे फेवर में भी हो जाएगी थोड़े दिन बाद। ये कोई ऐसी फिफ्टी फिफ्टी डिसीजन होगी जो पेनल्टी नहीं मिलनी चाहिए या कोई ऐसा डिसीजन होगा जो हमारे फेवर में नहीं जाना चाहिए, वो हमारे फेवर में चला जाएगा, because ऐसा कोई पर्टिकुलर क्लब नहीं है या कोई पैटर्न नहीं है इन गलतियों का कि किसी क्लब को कि भाई Man City ने तो पैसे दे रखे तो Man City को बहुत फेवर किया जा रहा है या फिर chelsea के अगेंस्ट ही है सब कुछ। हाँ, Anthony Taylor हैं, इनकॉम्पिटेंट रेफरी हैं, हमको पता ही है कि उनकी रेफरिंग कैसी है और उनकी हिस्ट्री क्या रही है chelsea मैचेस में, तो थोड़ी स्टैंड आउट होती है चीज़। बट uh, सीधी सी बात है, इतनी घटिया किस्म की रेफरिंग और वीएआर के कॉल्स हो गए हैं कि ये आपको फ़ायदा भी देंगे इन द मतलब लॉन्गर रन अगर हम सीज़न की बात करें, और बैलेंस आउट हो जाएंगी चीज़ें इवेंचुअली। तो मैं इसलिए ज़्यादा दुखी नहीं हो रहा हूँ कि वो पेनल्टी दे दी गई और ठीक है, मतलब आप हाइंड साइड में बोलेंगे कि उससे रुइन हो गया थोड़ा सा गेम, बट ठीक है, क्या कर सकते हैं, जो हो गया हो गया, इसके बारे में हम ज़्यादा बात कर नहीं सकते इसके इसके अलावा कि मैं बोलूँ कि नहीं, क्योंकि क्या होगा कि अगर मैं सिर्फ इस पेनल्टी की बात करता रहूँगा ना इस कॉल की, तो उसके अलावा इस गेम में जो अच्छी अच्छी चीज़ें हुई हैं उन पे थोड़ा सा इनजस्टिस हो जाएगा, उनकी बात मैं नहीं कर पाऊँगा अच्छे से। तो Haaland penalty score करते हैं और एक जो चीज़ मुझे अच्छी लग रही है इस chelsea टीम की कि अगर गोल पड़ भी जाता है हम पे, हम कंसीड भी कर लेते हैं, तो शोल्डर्स ड्रॉप नहीं होते, हेड्स जो हैं वो बिल्कुल भी नीचे नहीं जाते, काम रखते हैं अपने आप को, कूल और कंपोज्ड होते हैं। और Thiago Silva उसी चीज़ का उदाहरण देते हुए एक इक्वलाइजर स्कोर करते हैं, brilliant run from him, late आते हैं बॉक्स में, डिलीवरी बहुत अच्छी होती है और कॉर्नर पे जो है गोल स्कोर कर देते हैं, वन वन हो जाता है। और उसके बाद एक बहुत ही बढ़िया मोमेंट आता है जिस तरीके से वहाँ पे एक लिंकअप प्ले होता है बढ़िया सा एंजो और Reece James के बीच में Cole Palmer Reece James को बॉल खिलाते हैं, वहाँ पे ग्वार्डियोल से गलती होती है, Reece James शानदार तरीके से एक क्रॉस डिलीवर करते हैं अंदर और Raheem Sterling जो है टैप इन करके एक लीड दिला देते हैं वहाँ chelsea को और brilliant ब्रिलियंटली क्राफ्टेड गोल मेरे हिसाब से। वो गलती ज़रूर हुई guardiola की, लेकिन चांसेस जैसा मैंने कहा जब आपको मिलते हैं आपको लेने ज़रूरी हैं और आपने वो चांस लिया और लीड दिलाई chelsea को, जो कि एक बहुत बड़ी बात थी और हम डिज़र्व करते थे वो लीड जिस तरीके के हमने चांसेस क्रिएट भी किए थे। और जैसा मैंने कहा पूरी ही front line apart from Jackson at some moments उनकी डिसीजन मेकिंग आज भी थोड़ी सी इफ़ी थी फर्स्ट हाफ में स्पेशली, वो थोड़ा सा और अगर अवेयर रहते अपने टीममेट्स की तरफ कि भाई मेरा टीममेट मेरे से और बेहतर पोजीशन में या दो ऑप्शंस हैं मेरे पास, तो सही अगर ऑप्शन वो चुनते एक दो बार तो और शायद बेहतर चांसेस क्रिएट हो सकते थे। लेकिन उसके अलावा अगर हम बात करें तो पाल्मर, स्टर्लिंग और गैलेगर, ये तीन जो ऑपरेट कर रहे थे फ्रंट चैनल्स में, बहुत ही बहुत ही बेहतरीन तरीके से जो है हमारा अटैक जो है वो वर्क कर रहा था। उसके बाद जैसा मैंने कहा कि हमारी स्विच ऑफ होने की एक बहुत गंदी आदत और डिफेंसिव मिस्टेक्स हमारी होती हैं। अकांजी जस्ट half time के पहले वो गोल स्कोर कर देते हैं। बेहतर डिफेंडिंग की मैं उम्मीद करता हूँ वहाँ पे Reece James से, एंजो फर्नांडिस से, Thiago Silva से। स्विच ऑफ हो गए वहाँ पे सब। एंजो फर्नांडिस ने अपना मैन जो है वो खाली छोड़ दिया अनमार्क्ड, और जिसकी वजह से एक फ्री हेडर मिल गया अकांजी को। गेम में वापस आ गई सिटी और एक पर्पस और प्लॉन्ग के साथ सेकंड हाफ में आई सिटी। उनको पता था कि यहाँ पे अगर गोल जल्दी स्कोर नहीं किया तो chelsea जिस तरीके के चांसेस बना रही है दिक्कत हो सकती है, और आते ही हमसे फिर एक गलती होती है। I think Cucurella का बाद में थोड़ा सा वो सेटल हो गए गेम में, लेकिन थोड़ा उनका अप एंड डाउन था आज गेम में। ये नहीं कहूँगा कि एंटायरली उनसे एक कन्विंसिंग परफॉर्मेंस मुझे देखने को मिली। And same with Caicedo also, I think Caicedo भी थोड़ा सा आज सक इन हो रहे थे जब Man City के पास बॉल थी मिडफील्ड में, काइसेडो को और कुकुरेया को सक करके जिस तरीके से फिर वो बीट करके उनको, और एक पास बस रिलीज़ हो जाता था, चाहे वो Haaland कर रहे हैं, चाहे बर्नार्डो सिल्वा कर रहे हैं, जूलियन अल्वारेस कर रहे हैं, और फोडन और डोकू बड़ी आराम से चैनल्स में आ रहे थे बीच में Haaland को डिलीवर करने के लिए। तो वो चीज़ हमने बहुत बार की और बहुत सिली सिली मिस्टेक्स के कारण वो हुआ, जिसकी वजह से तीसरा गोल स्कोर किया Man City ने। लेकिन जैसा मैंने कहा इस गेम में एक बहुत अच्छी बात थी कि हमने गिव अप नहीं किया, उसके बावजूद भी हमने अच्छे अच्छे चांसेस बनाए। Cole Palmer का रन याद आता है जो उन्होंने रिगल किया अपने आप को और दो तीन Man City प्लेयर्स को बीट करके एक फिनिश करने की ट्राई की, बट थोड़ा ऑफ बैलेंस थे तो शायद उस तरीके का कॉन्टैक्ट नहीं मिल पाया उनको जो उनको चाहिए था, और एडरसन वहाँ सेव कर लेता है, वरना एक बहुत ही बेहतरीन गोल होता। लेकिन उसके बावजूद भी अच्छे आज बहुत बहुत अच्छे सब्सटीट्यूशंस किया आज pochettino ने। मुद्रिक को लेके आए, वो ब्रोहा को लेके आए, उनको पता था कि एक गोल की ज़रूरत है तो यहाँ पे ऑल आउट जाने की ज़रूरत है। एंजो को हटाया, मुद्रिक को वो लेके आए, Reece James को हटाया, गुस्तो को लेके आया, जैसा मैंने शुरू में कहा कि मैनेज करने की हमको ज़रूरत है। और वहाँ पे देखा कि मुद्रिक ने कुछ इम्पैक्ट ज़रूर डाला वहाँ पे, गैलेगर जो है वो एक शॉट लेते हैं और रिबाउंड पे स्विच डाउन रहते हैं जैक्सन, और जस्ट अगर आप देखेंगे शूट करने से पहले एक सेकंड का कंपोजर उन्होंने लिया, रश नहीं किया अपने आप को, और एक अच्छी फिनिश उनकी, और थ्री थ्री से वहाँ मैच बराबर हो गया। अब थ्री थ्री पे एक और मौका था, वहाँ पे Raheem Sterling बॉल जीतते हैं और मालो गुस्तो को बॉल प्ले कर देते हैं, और वहाँ पे मालो गुस्तो एक चांस मिस कर देता है जो मुझे लगता है उनको स्कोर करना चाहिए था। मैच वहाँ पे हमारी लीड हो जाती, जहाँ पे हमने दो बार कमबैक किया नीचे होने पे स्कोर लाइन पे, एक बार वन नील डाउन पे हमने कमबैक कर लिया, एक बार थ्री टू डाउन पे हमने कमबैक कर लिया, फोर थ्री फिर से अप हो सकते थे जो हमने चांस गंवाए हैं। लेकिन उस टाइम पे ऐसा लग रहा था कि मैच किसी भी तरफ जा सकता है, जिस तरीके से सिटी अटैक कर रही थी, हम कभी-कभी गलतियां कर रहे थे, लेकिन सिटी भी पोजेशन लूज़ कर रही थी जिसका हम फ़ायदा उठा रहे थे। ट्रांजिशन पे दोनों ही टीमें एक दूसरे को बहुत ज़्यादा तकलीफ दे रही थी। और फिर आता है एक अनफॉर्चुनेट मोमेंट जब रॉड्री एक शॉट लेते हैं और Thiago Silva से डिफ्लेक्ट होके वो चली जाती है। मुझे तो समझ ही नहीं आ रहा, लोग बोल रहे हैं रॉड्री ने बैंगर मार दिया, बैंगर मार दिया, डिफ्लेक्शन को भी लोग बैंगर बोल दे रहे हैं आजकल, तो मैं क्या ही बोलूँ इस बारे में। तो, तो रॉड्री का वो एक लकी गोल होता है, अनलकी फॉर Chelsea, एक सीधा शॉट था वो, अगर Thiago Silva अपना पैर नहीं लगाते या मान लीजिए Thiago Silva होते भी नहीं तो सैंचेस के पास सीधी वो आ रही थी बॉल, सैंचेस पोजीशन में थे उसको सेव करने के लिए, लेकिन लक जो है साथ नहीं देता है और Man City की तरफ और रॉड्री की तरफ होता है लक, और एक बहुत ही क्रूअल डिफ्लेक्शन की वजह से Chelsea चौथा गोल कंसीड कर लेती है। और अब यहाँ पे लगता है कि भाई एट्टी सिक्स्थ मिनट में रॉड्री ने गोल मार दिया, अब तो भाई हो ही गया है मामला सेटल। लेकिन आठ मिनट का एडिट टाइम मिलता है, अरमांडो ब्रोहा को लाया जाता है, एक और स्ट्राइकर जो है वो आ जाते हैं फील्ड पे, और उसके बाद जो है फिर एक हमको लास्ट मिनट में पेनल्टी मिलती है। एंड गेस किसकी बॉल थी वो, अगेन Raheem Sterling, Armando Broja को बॉल देते हैं, अरमांडो ब्रोहा रखते हैं बॉल अपने पास, शॉट लेने ही वाले होता है, रूबिन डियास का बहुत खराब tackle, clear stone wall penalty, and steps up City's boy who is a Chelsea man now, Peter Drury की शानदार कमेंट्री, Cole Palmer, और I must say cold Palmer, ice cold, ice running through his veins, इतनी high pressure high stakes penalty, four out of four penalties Cole Palmer score करते हैं। एक उन्होंने आर्सेनल के अगेंस्ट की थी, एक टॉटनम के अगेंस्ट की थी, अब सिटी के अगेंस्ट कर दी है। तो ऐसा भी नहीं है कि छोटी पेनल्टीज स्कोर कर रहे हैं, वो बड़े मैचेस में बड़ी बड़ी पेनल्टीज, बड़ी हाई प्रेशर सिचुएशंस में वो पेनल्टी स्कोर कर रहे हैं, और वहाँ मैच जो है फोर फोर हो जाता है। और उसके थोड़ी देर के बाद जो है रेफरी फिर फाइनल विसल बजा देते हैं। कुछ इस तरीके का जो है मैच देखने को मिला। तो उसके बीच में एक फ्री किक भी मिली थी काइल वॉकर को, जो मुझे लगा था कि भाई डिफेंड हो जाए जैसे तैसे, but that was the whole game. और क्या मतलब अच्छा था आज, क्या क्या अच्छा देखने को मिला हमको Chelsea से। तो पहला, पहली चीज़ तो कि हम बिल्कुल भी नहीं डरे Man City से, हम ओवरवेलम नहीं हुए ओकेजन से कि भाई चैंपियंस ऑफ यूरोप आ रहे हैं, ट्रेबल विनर्स आ रहे हैं।
आप किसी भी टीम को रिस्पेक्ट देते हो by not giving respect to them in the term कि हम तुमसे डरेंगे नहीं, हमें पता है कि तुम Man City हो और हम तुम्हारी इज्जत करते हैं, इसलिए हम उस लेवल पे खेलेंगे जो लेवल चाहिए तुमको हराने के लिए। एंड I think वो फर्स्ट मिनट से क्लियर था और pochettino ने यही आज ड्रिल करके भेजा था टीम को कि भाई चाहे कुछ भी हो जाए, बॉल जो है वो आगे चलेगी, तेज चलेगी और स्टर्लिंग और पाल्मर तुम्हारे पास जो है जिम्मा है कि उन पॉकेट्स में तुमने ऑपरेट करना है, अपने मैन को टेक ऑन करना और चांसेस तुमको क्रिएट करना, और एग्जैक्टली आज वही टीम एग्जीक्यूट कर रही थी। दूसरी चीज़ सब्सटीट्यूशंस जो pochettino ने करे, बैंग ऑन, बिल्कुल जो ज़रूरत थी हमको बिल्कुल सही टाइम पे करने की, और बिल्कुल जो pochettino ने जिस तरीके से रीड किया गेम को और जिस तरीके से वो एंड में भी अगर आप देखेंगे तो Anthony Taylor से लड़ने आ रहे थे because उनको लगा कि जो वो कॉल था penalty का बहुत हार्श था। और फाइनली एक आग दिख रही है किसी chelsea मैनेजर में, बहुत टाइम बाद थॉमस टूकल के बाद अब देखने को मिल रहा है कि एक ऐसा मैनेजर है जो क्लब के लिए लड़ जाना चाह रहा है, एक ऐसा मैनेजर है जो केयर करता है कि भाई मैं यहाँ हूँ और मुझे इस टीम को अच्छा जो है बनाना है, कॉम्पिटिटिव बनाना है, खड़ा करना है chelsea को वापस से उस पोजीशन पे जहाँ पे पहले थी chelsea रोमन अब्रामोविच के टाइम पे। तो वो चीज़ बहुत अच्छी थी। और तीसरी चीज़ जैसा मैं कह रहा हूँ, सेल्फ बिलीफ, chelsea का नेवर गिव अप एटीट्यूड जो हमने देखा, एक वो फाइटिंग स्पिरिट जो होती है, एक डॉगेडनेस जो होती है, वो आज देखने को मिली मुझे chelsea से और मैं बहुत बहुत ज़्यादा खुश हूँ उस चीज़ के लिए। बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस देती है ये ड्रॉ, ये जो मैं जीत बोलने वाला था ऑलमोस्ट, बट मुझे तो ये जीत वाली फीलिंग आ रही है जिस तरीके से अगर आप एक ऐसी Man City टीम जिनके पास बेस्ट कोच है, बेस्ट डिफेंसिव मिडफील्डर है, बेस्ट स्ट्राइकर है अभी करंट जनरेशन का, बहुत ही एक्साइटिंग प्लेयर्स हैं ऑलराउंड, बेस्ट डिफेंडर भी आप कह ही सकते हैं रूबन डियाज में, और जिस तरीके से Man City खेलती है उनको चार गोल मारना दो, दो मैच में लगातार टोटल ऑफ आठ गोल स्कोर करना, चार अगेंस्ट स्पर्स, चार अगेंस्ट सिटी, एक बहुत ही ज़्यादा मैसिव कॉन्फिडेंस बूस्ट है और बहुत अच्छा है हमारे आगे आने वाले सीज़न के लिए। I am gutted कि फिर से जो है इंटरनेशनल ब्रेक आ गया। लास्ट टाइम भी यही हुआ था कि जब हम दो तीन मैच जीत गए थे फिर एक इंटरनेशनल ब्रेक आ गया था, और अब दोबारा से एक इंटरनेशनल ब्रेक आ गया जब हमने इतनी अच्छी परफॉर्मेंस दी अगेंस्ट Man City. तो नेक्स्ट मैच का मैं वेट नहीं कर सकता। न्यू कासल से अब ये परफेक्ट टाइम होता अभी न्यू कासल को खेलने का, because new castle जो है थोड़ा इंजरी से हिट है वो भी, और अभी उनका भी फॉर्म कुछ अच्छा नहीं चल रहा और हमको अवे खेलना उनसे, तो हमारे लिए बहुत सही टाइम रहता है ये कॉन्फिडेंस लेके न्यू कासल अवे लेके जाना। लेकिन ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। ऑन that to जब हमारे सारे ग्यारह के ग्यारह प्लेयर्स अच्छे नहीं थे, जैसे मैंने कहा कुकुरेया की आज परफॉर्मेंस थोड़ी सी आप कह सकते हैं कि मतलब entirely it was not bad, but जहाँ पे ज़रूरत थी कि वो थोड़ा अपने डिसीजंस हैं उनको वे करें, थोड़ा सा काम रहें, वो थोड़ा रश कर रहे थे अपने आप को। काइसेडो अगेन थोड़ा सा आज उनका ऑफ डे था, तो अगर बेटर परफॉर्मेंस होती उनकी तो शायद हम सिटी का प्रोग्रेशन रोक पाते, जो आज काइसेडो से नहीं हो पा रहा था। Enzo again was invisible in the game. Gallagher जैसा मैंने कहा हमारे बेस्ट मिडफील्डर थे। जैक्सन का सेकंड हाफ बहुत बढ़िया था, फर्स्ट हाफ में जैक्सन का ज़्यादा हमको देखने को कुछ मिला नहीं। बाकी बेस्ट प्लेयर्स की अगर हम बात करें तो Cole palmer हो गए, गैलेगर हो गए, स्टर्लिंग हो गए, Thiago Silva को क्रेडिट दूंगा मैं, बट अगेन जब आप चार गोल कंसीड करते हैं तो आप बैक लाइन की ज़्यादा तारीफ कर नहीं सकते। इंडिविजुअल मिस्टेक्स का ध्यान रखना पड़ेगा, जो हम सिली मिस्टेक्स कर दे रहे हैं, जो हम स्विच ऑफ हो जाते हैं एट मोमेंट्स, उसका हमको ध्यान रखना पड़ेगा, वो चीज़ें हम बार बार रिपीट नहीं कर सकते। लेकिन ठीक है, ये जो है एक बहुत बड़ा स्टेटमेंट दिया है इस टीम ने। अब ये जो बिलीफ आया है इससे और ये जो कॉन्फिडेंस बूस्ट मिला, इसको आपको कैरी करना है। अब ये नहीं यार कि आप यहाँ से जाएं न्यू कासल पे खेलें, न्यू कासल पे आप ड्रॉ करा लें अच्छा खेल के, हम बोलें वाह क्या परफॉर्मेंस थी, और फिर उसके बाद जो शेफील्ड से या ब्राइटन से या जिससे भी मैच हो वो आप हार जाएं। ये नहीं करना है भाई। अभी प्रॉब्लम पता है क्या हो रही है, जो अच्छी परफॉर्मेंसेस हो रही है ना chelsea की, उतने पॉइंट्स हमारे आ नहीं पा रहे हैं, जिसकी वजह से हम ज़्यादा कुछ अभी दिखा नहीं सकते। अल्टीमेटली पेपर पे ही होगी बात सारी कि आपके कितने पॉइंट आए, कोई उसमें ब्रैकेट में नहीं लिखता कि ये इस मैच में अच्छी परफॉर्मेंस थी, ये वो अच्छी थी, वो थी, ये थी। अब एक्स जी फिलोसफी जो ट्विटर पे पेज है, उन्होंने आज एक ट्वीट डाला है कि जो बारह मैच हुए हैं उसमें ग्यारह में chelsea मैच जीती है, ग्यारह मैचेस chelsea जीती है एक्स जी पे। तो चांसेस क्रिएट कर रही है Chelsea, it's about finishing those chances. और आज चेक्स, और आज एक्सजी को ओवर परफॉर्म किया chelsea ने, थ्री पॉइंट थ्री सेवन का एक्सजी था और चार गोल स्कोर किया, तो ये एक अच्छी बात है against a Man City side. तो क्या हो रहा है कि हम बड़ी टीम्स के अगेंस्ट तो अच्छा खेल ही रहे हैं, जो हाई लाइन रखती हैं, जो लो ब्लॉक में सेट नहीं होती हैं, उनके अगेंस्ट तो हम अच्छा खेलते हैं, जीत नहीं पाते, ड्रॉ हो जाता है। आर्सेनल के अगेंस्ट ड्रॉ हो गया, सिटी के अगेंस्ट ड्रॉ हो गया। और जो छोटी टीम्स होती हैं उनके अगेंस्ट भी हमने पॉइंट्स नहीं लिए, तो पॉइंट्स जो है वो नहीं आ पा रहे हमारे, तो ये एक दिक्कत की बात है। लेकिन इवेंचुअली ये सब चीज़ें ठीक हो जाएंगी। अभी एनकुंकू और लाविया की वापसी भी होनी है टीम में, बहुत बड़ा बूस्ट होगा उन दो प्लेयर्स का आना वापस टीम में। लेकिन अभी जो दो तीन हफ्ते में देखने को मिला है आर्सेनल के अगेंस्ट, स्पर्स के अगेंस्ट, रिजल्ट अच्छा था, ठीक है, उसकी हमने बात की थी, बट अल्टीमेटली रिजल्ट मैटर करता है। और ये Man City की परफॉर्मेंस दी बेस्ट परफॉर्मेंस अभी तक chelsea की, हैंड्स डाउन, पिछले अट्ठारह महीने की सबसे अच्छी परफॉर्मेंस है, लास्ट सीजन भी मैं इंक्लूड कर देता हूँ अगर तो। तो मुझे भरोसा हो रहा है pochettino में, मुझे इस प्रोजेक्ट में भरोसा हो रहा है, मुझे इस ग्रुप ऑफ प्लेयर्स में भरोसा हो रहा है कि कुछ अच्छा हो सकता है यहाँ पे। इट्स जस्ट that कि एक थोड़ी सी और केमिस्ट्री आ जाए इस टीम को, और थोड़ा साथ खेलने को मिले, और मैनेजर को थोड़ा और टाइम दिया जाए अपनी फिलोसफी इनकलकेट करने का, और जो कराना चाह रहे हैं वो करने का। क्योंकि जो लास्ट सीजन हम देख रहे थे और जो अभी उसमें तो ज़मीन आसमान का फ़र्क है। पिछले दो मैच में आठ गोल मारे हैं chelsea ने। I don't know आठ गोल पिछले सीजन हमने कितना टाइम लिया होगा मारने के लिए, तीन चार महीने में शायद आठ गोल मारे होंगे हमने लास्ट के तीन चार महीने में premier league में पिछले सीजन। तो ये improvements are visible, it's just that कि वो ट्रांसलेट नहीं हो रहा in terms of points on the table. तो उसके लिए chelsea फैंस हमको पेशेंट रहना पड़ेगा, प्लीज़। मैं कह रहा हूँ कि पेशेंस रखिए आप। शुरू में मैं भी बहुत रिएक्शनरी हो गया था एस्टन विला वाली हार के बाद, आई थिंक इट वाज जब मैंने कहा था कि ये बंदा सैक हो जाएगा, इतना डिफिकल्ट रन ऑफ फिक्चर्स अगर हम यही खेलते रहे। लेकिन चीज़ें ठीक हो गई हैं, Reece James की वापसी से बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ा है, दिख रहा है वो। और अब एनकुंकू अगर आ जाएंगे तो I think हमारी टीम और बेहतर हो जाएगी। Cole palmer की साइनिंग जो है उसने भी बहुत बड़ा जो है चेंज किया है, प्लस स्टर्लिंग का फॉर्म, स्टर्लिंग का फॉर्म बहुत अच्छा चल रहा है एंड I think consistency है, कंसिस्टेंसी is the key. अगर ये टीम एक अच्छे रन पे चले जाए ना बारह तेरह मैच के कंसिस्टेंट, क्योंकि अब एक डिफिकल्ट रन हमारा खत्म होने वाला है। जो बड़े हाथी थे उनको तो हमने देख लिया, आर्सेनल गई, स्पर्स गई, सिटी गई, ये तीन मैच तो गए भाई, पांच पॉइंट, किसने सोचा होगा पांच पॉइंट आएंगे। और आप ये देखिए कि इस पांच पॉइंट में नौ के नौ पॉइंट आ सकते थे हमारे। आर्सेनल के अगेंस्ट हमको जीतना चाहिए था, स्पर्स के अगेंस्ट तो हम जीत ही गए, और Man City के अगेंस्ट भी हम कह सकते हैं कि हम जीत सकते थे। तो अगर आप एक Man City के अगेंस्ट, इस Man City साइड के अगेंस्ट आप ये बोल के अगर बाहर निकल रहे हैं कि यार हम पॉइंट ले सकते थे तीनों और Man City are lucky to get away with a point, तो भाई आपने अच्छा किया है और आप अच्छे ट्रैक पे हैं, इसका मतलब ये है। तो patience is the keyword in my opinion. थोड़ा सा टीम को और सपोर्ट करने की ज़रूरत है। ऐसे गंदे गंदे रिजल्ट्स और भी आएंगे बीच में, जैसे ब्रेंटफर्ड की वो हार थी, आप तैयार रहिएगा because inexperience है इस टीम में, लेकिन इस टीम को जो है पता है कि अब क्या करना है और किस तरीके की football खेलनी है। That is the most important thing कि एक बड़ी टीम के अगेंस्ट हम अच्छा खेल पा रहे हैं फाइनली। तो ये मेरे इनिशियल थॉट्स है, इस पे मुझे और बहुत सारी बात करनी है जो आज मैं एक लाइव स्ट्रीम में करूंगा dedicated. Will try to get Pranay also और एक डिस्कशन करेंगे इस मैच की कि भाई क्या हुआ कैसे हुआ। बट येस, uh, ये मेरा एक छोटा सा, अगर छोटा तो नहीं काफ़ी लंबा हो गया है वीडियो, बट स्टिल एक इनिशियल थॉट है। थोड़ा I am high on adrenaline भी अभी, दिवाली का टाइम है, हैप्पी दिवाली वंस अगेन आप सबको। और क्या गिफ्ट दिया है दिवाली का टीम ने यार, शानदार performance, so proud of the team, so happy with the performance. और अब यहाँ से जो है इस मोमेंटम को राइड करना है और जो चीज़ें हैं वो अच्छी होंगी और पॉइंट्स अब लाने भी ज़रूरी हैं। अब टेबल पे भी दिखाना पड़ेगा कि सिर्फ अच्छा football खेलना काफ़ी नहीं है, आपको जो है अब उसको पॉइंट्स में तब्दील करने की ज़रूरत है। तो बस ये मेरा जो है टेक अवे इस मैच से। Lots of positives, looking forward to the season. और इंटरनेशनल ब्रेक के बाद मज़ा आएगा because और भी हमारे दो जो मेन प्लेयर हैं इंजरी से वापस आएंगे, तो देखते हैं क्या होता है। तो आपकी क्या राय है, please do let me know in the comment section. और, uh, कैसा लगा आपको match, who was your man of the match, ये सब मुझे बताइए। मिलता हूँ मैं आपसे जल्दी, जब तक ध्यान रखिए अपना, take care and don't forget to keep the blue flag flying high.